हेलो फ्रेंड्स नमस्कार हुं सित्यम स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चनल निव आइडियास में गाइस जैसे कि आप जानते हैं कि आज आप लोगों का आप लोगों को उसका गेस्वेपर और जो आपको कोशन्स थे इंपॉर्टेंट पार्ट रोन के लिए मैंने उसका वीडियो आपको बनाया था अगर आपने मेरा कलवाला वीडियो देखा होता तो आपको आप यहां पर आराम से 10 से 12 कोशन्स आप कर पाते क्यों कि भाईया ज अगर आपको विश्वास ना हो तो आप इस वीडियो को प्ले करके चक कर सकते हैं वो इसमें है की नहीं है ठीक है चलिए अब बताते हैं इसको सॉलो करते हैं सही आंसर क्या है विरुकुल मैं आपको बताऊंगा एक्जेक ठीक है कोई विदूधा नहीं है 100% सही आंसर मैं अध्यान दीजे मैंने आपको इस टाइप के कल तीन से चार कुशन कराया थे तो यह उसी टाइप का है तो बिल्कुल एजी है जब इसको सॉल करेंगे तो आपको इस टाइप से आएगा 1110011 इसका आपका राएगा 124816 3264 128 जब आप इनको आड़ करेंगे इस वाले को इस वा यानि जब का पहला वाला है इसमें आपका आजाएगा 227 यानि कि option A is the correct for first question ठीका next देखिए यह question मैंने आपको कली कराया था कि यह question important है कि जो आपकी primary की होती है उसकी value क्या नहीं हो सकती है मैंने आपको कली बताया था तो इसमें का answer आजाएगा cannot be null यानि कि option number A ठीका next यह question मैंने आपको कली कराया था ध्यान दीजे आप अगर आपको इस्वास ना हो रहा हो तो आप वीडियो को ओपन करके वहां से चेक कर सकते हैं तो इसमें का रहाएगा option number C and operating system question number 4 MIS का पूर्ण रूप क्या है यह question मैंने आपको कली कराया था तो इसमें का रहाएगा option number C management information system ठीक and next 1.5 आम तोर पर सबसे अधिक प्रियोग किया आने वाला browser कौन सा है बताइए इंटरनेट explorer और इसका भी यह दोनों ही जो आपके ब्राउजर यह सबसे ज़्यादा यूज किया आते हैं जो आपका इंटरनेट से समंदित है तो उसमें का रहाएगा option number C A और B दोनो ठीक है आप देखते हैं next तो आपको यहाँ पर next question दिया गया है कुछ इस टाइप से भाईया आपको उताना है कि जो आपकी memory का उप्योग यानि कि memory is used to store bios on motherboard भाईया यह question में आपको कली कराया था आप देखें वीडियो में आके इसमें असर क्या रहाएगा option number A room यानि कि read only memory next SQL का पूर्ण रूप क्या भी है यह question में आपको कली कराया था तो SQL क्या होता है structured query लेंगो जाने की option number B is the correct next आपको बताना है कि which of the following is a communication device यानि कि ऐसी कौन सी डिवाइस है जिसकी सहाता से हम लोग communication कर सकते हैं तो बिल्कुल सही आपको होता है modem यानि कि modulator और demodulator इसका असरव हो जाएगा option number D is the correct next आपको बताना है यहाँ पर कि using Microsoft words find and replace feature you can हम लोग find और replace की सहाता से क्या कर सकते है है बताइए तो बिल्कुल सही है जो आपका होता ना टेक्स्ट और फॉर्मेटिंग इन दोनों को ही replace कर सकते हैं find और replace की सहायता से तो जिसका correct answer होगा वह आपका हो जाएगा option number A replace both text and formatting ठीक है next 1.10 आपको बताना है बिल्कुल से question है कि जो numbers होते है 16 उसको क्या बोलते है तो बिल्कुल सही है जिसका base 16 होता है उसको हम बोलते है है hexadecimal number system तो उसमें क्या रहाएगा option number B आपको बताना है कि आपके तसमें से कितने सही निकले हैं जिसने मेरा वीडियो कर वाला देखा होगा तो उसकी नहीं आरांश पार लग जाएगी क्योंकि यह उससे दस बारा कुशन आपके exam में आए हुए है ठीक है अब बारी आप आपका false हो जाएगा ठीक है next windows clipboard can hold multiple piece of information at the same point of time तो बिलकुल गलत है वहिया क्योंकि वो एक time पर एक ही content को store कर सकता है तो क्या हो जाएगा यह भी आपका false हो जाएगा ठीक है ठीक है by default the numbers are left aligned and test is right aligned in spreadsheet आपको बताना है कि जो आपकी excel होती है उसमें जब आपको नमबर लिखते हैं तो क्या वो left side में आता है और जब कोई test लिखते हैं तो क्या वो right side में आता है तो बिलकुल गलत दिया गया है क्यों क्योंकि जो आपके numbers होते हैं वो आपके right side में आते हैं और जो आपका test होता है वो आपका left side में आता है तो क्या हो रहाएगा यह भी आपका false हो जाएगा ठीक है next आप browser is a software program used for viewing web pages on the internet तो बिलकुल सही है आप browser की सहायता से ही किसी वेपेज को देख सकते हैं तो क्या हो रहाएगा यह आपका true हो जाएगा next word file cannot be protected by password तो सरासर गला थे क्यों गला थे भी यह आप MS Word MS Office इन में क्या कर सकते हैं password लगा सकते हैं तो यह क्या हो रहाएगा यह आपका false हो जाएगा next a series of specially designed documents are linked together to be viewed on the internet वर्ल्ड वाइड वेप तो बिलकुल सही जो आपके डाकुमेंट्स हैं जब एक दुसरे से लिंक रहते हैं तो उसको बो जो आपकी ROM होती है वो आपकी non-volatile होती है ना की volatile अगर आप लिखा गया होता RAM तो आपका यह सही होता है चूँ क्या लिखा गया है ROM तो क्या हो रहाएगा यह आपका false हो जाएगा next आपको बताना है कि जो आपका MS Word होता है क्या यह system software है तो सरासर गलत है क्यों भी यह जो आपका MS Word है MS Office है जो आपके सारे सारे क्या है application software है तो क्या हो जाएगा यह भी आपका false हो जाएगा next PowerPoint presentations can be embedded with sound video clips and animations तो बिल्कुल सही है आप PowerPoint presentation में sound को video clips को और information को include कर सकते हैं तो क्या हो जाएगा यह भी आपका true हो जाएगा next in Microsoft Access deleted record can be undone तो बिल्कुल सही अगर आपने कोई record डिलीट कर दिया है तो आप उसको दुबारा से प्राप्त कर सकते हैं यह क्या हो जाएगा यह भी आपका true हो जाएगा आपको बताना है कि आपकी 20 में से कितने कुशन सहीं निकले हुए है ठीक है पेपर जो आपका था बिल्कुल इसी था बिल्कुल हलवा था ठीक है अब आपके मैचिंग की आपको मैं इसको लेना चाहूंगा इसके इंग्लिस वाला क्योंकि इंग्लिस में समझना आसान रहता है ठीक है तो आपको यहाँ पर इसको रोटेट करना पड़ेगा अभे तो कोई दिख्यत्य स्वाद नहीं है आपकर दिख्या गया है कि एक डाइल्यआप मॉडम को डेटा अंतरण दर को मपा जाता है जबका मॉडम होता है जुसमें डेटा का ट्रांशमिस्टन होता है उसको अम किसमें आपते हैं तो बिल्कुल सही है जो आपका होता के यानि कि किलोबाइट पर सेकेंड तो इसमें का जाएगा 3.1 में आपका आ जाएगा के ठीगा नेक्स्ट एक उपकरनल जो को पूरा करता तो इसको बोलते हैं मॉडम तो इसमें का रहाएगा ऑप्सन नमबर या जाएगा नेक्स्ट यूनिवर्सल सीरियल बस्त वही है मनें आपको यह कोशन भी कली कराया था ध्यान दीजिए जो आपका यूनिवर्सल सीरियलस होता है इसका सौट रूप होता है यू नमट या जाएगा 3.5 आपको बताना चंशाधित देटा यानि की प्रोसेश डैटा तो इसको बोलते हैं इनफार्मेसन यानि की हम बोल सकते है जो आपका यहां पर दिया गया है या आपसिन नमट आपको आजआएका प्रिंट करने गण shortcut अगर आपको किसी file को print करना है तो उसकी shortcut की क्या होती तो बिल्कुल सिंपल सा है control plus P क्या हो रहाएगा control plus P next यह video file का संग्रहे करने के लिए एक extension है तो आपका होता है AVI जो कि आपका जो वीडियो file होती है यह उसका extension होता है next operating system software Apple Macintosh इस पर उप्योग किया रहता है तो ध्यान दीजिए इसके लिए यूज़ करते हैं मैंक operating system यानि की option number d mac OS next आपको बताना है कि CPU के अंतरगत विसेष मेमोरी काई यानि कि जो आपका CPU होते हैं उसके अंदर जापकी मेमोरी होती है उसको क्या बोलते हैं तो उसको बोलते हैं रजिस्टर मेमोरी तो इसमें क्या रायाएगा option number L is the correct for 3.9 next base 2 के लिए संख्या प्रणाली तो बिल्कुल सिंपल साई नहीं कर सकता आप टॉप 10 बन जाएंगे अब बारी आपके आती है फिलिंदा ब्लैंक्स की तुम्हें यहां पर लेना चाहूंगा यहां पर फोटो थोड़ा सही नहीं इसको तो मैं स्थाही कर लेता हूं कुष्टन यहां पर दिया गया है facility copies only format of the selected test not content यह जो आपका facility होती है वो सिर्फ content की जो फार्मेटिंग होती इसको copy करती है टेस्ट को नहीं तो उसको बोलते हैं format painter तो इसमें क्या जाएगा option number k याने की format painter next is a name of a फॉंट यानि कि इनमेंस ऐसा कौन साय जो एक फॉंट का नाम है यह आपके सारे के सारे क्या है फॉंट के नाम है तो इसमें क्या रहाएगा ऑप्सन नमबर जी कैलिबरी ठीका नेक्स्ट इस दा रेपीड डिस्प्ले आफ सिक्वेंस आफ मिजेश टू क्रियेट एन इलेशन आपने देखा होगा कि इनमेंस उसमें क्या होता है उसमें कई सारी पिक्चर्स होती है वो इतनी स्पीड में आती है तो आपको लगता है कि वह कोई एनिमेंस हो रहा है जबकि होता क्या है वह क्लेक्शन आफ इमजेस होता है तो इसमें क्या आ जाएगा ऑप्सन नमर एल ए तो इसमें क्या जाएगा option number f ghz ठीक है next आपको बताना है कि can contains file as well as sub folder यानि कि वो क्या है जिसके अंदर हम files भी रह सकते हैं और साथ ही उसके अंदर हम एक sub folder भी रह सकते हैं तो वह आपका होता है फोल्डर यानि फोल्डर गेंदर files और एक folder और यानि फोल्डर के अंदर फोल्डर भी हम लोग रह सकते हैं उसको बोलते हैं सब फोल्डर तो उसमें कहा जाएगा option number c folder ठीक उसमें कहा जाएगा option number c यानि की folder next base of octal number system जो आपका octal number system होता है उसका base क्या होता है तो बिल्कुल सिंपल स्कोशन इसमें कहा जाएगा option number i यानि की 8 ठीक नेक्स्ट a commercial exchange between business and consumer conduct over the internet is a right way तो बिल्कुल सही है जो आपका होता ना commercial exchange business और consumer की विच में इसको बोलते हैं b2 c क्या बोलते है b2 c तो इसमें क्या जाएगा option number b इसमें क्या जाएगा option number b याजएगा b2c next operating system is software जो आपका परेटिंग सिस्टम होता है वो कैसा software था बिल्कुल सिंपल सही अपका क्या होता है system software होता है इसमें क्या जाएगा option न्मब्र तो आुवआश्यम इसमें हो जाएगा इसमें आपका आना चाहिए इस स्टार इसमें क्या जाएगा स्टार मेश्टार है वह अवारव सायगा स्टार Nist Unix command is used to change ownership of the file तो ध्यान दीजिए अगर आपको किसी भी ownership की file को फाइल के ownership को change करना है तो आप उसके लिए Unix में command use करते है चोन क्या यूज करते है चोन तो इसमें देखते हैं कौन अप्शन दिया आप इसी को दीजे preference क्योंकि यहां पर option दिया ही नहीं गया है चोन जब कुछ आपका चोन होता यह command होती है यूनिक्स में जिसकी साथा से हम फाइल के ownership को change कर सकते है तो इसमें का जाएगा चोन आना चाहिए चुकि यहां पर option नहीं दिया गया है तो इसकेस में आप यहां पर अपने मेंसे कोई भी option लिल लगा सकते है ठीक है अब बातता थी अब बारी है part 2 की तो आपसे यहां पर एकसल के पांच फंक्शन मेल मर्ज हेडर फुटर फुटनूट इंड़नूट और आप से यहां पर पूछा गया है यह देखिए आप्लिकसन साफ्टवेर्स ठीक है और डिस्क्राइब वरियस कंपोनेंट्स आफ विंडोज डिस्क्टॉप और आप से यहां पूछा गया है यह को दिखाता हूं तो यहां में यहां को दिया गया है कि जो आपका होता है information technology उसमें सिच्छा का क्या योगदान है ठीक है और यहां पर आपको बने बताया था कि रैम रोम और कैस्मोरी क्या होती है और intellectual property rights यह जो questions है सारे के सारे मेरे गेस्वेपर से आए हुए मैं आको दिखाता हूँ यहां पर अपने के स्वेपर दाकि आपको आपको क्लियर हो जाए दिखाता हूँ मैं आपको यह पर देखिए सबसे बरे देखिए मैं आपसे कहा था चिला चिला कि भीया आपके के एक्जाम में यहां से चार कोश्चन जरूर चार मैंसे एक क्शन जरूर धर देने को मिलेगा तो यहां से आपको पढ़के घर आपके आपके यहां और आप हम और साथि इस ने अपका इक्जाम से यहां से बड़ जया हुआ और सथी उसमें और बना रुख़ये मैं आप से का टाथा कि बमको कि अमें निस्ट यहां से circumstance आया है और सथी तो यहां से ऊंजिल्टर स्था झाल सथी और है अपको पड़के आना आथैना तो यहां पर हम देखे ध्यान से तो यहां पर देखिए इन में से कुछन आपको पढ़के आना है और memory पढ़के जाएगा तो आपके exam में पाटन ने कुछन यहां से बने हुए हैं और आपको दिखाता हूँ यहां पर तो और हम जहां से देखे धान से तो मैंने आपसे आपको पढ़के आना है memory के बारे में ठीक है तो आपसे यहां देखेंगे कि आपके exam में रायम रोम और कैस पूछी गई है तो मुझे आसा है कि आपके exam में जो आपने कर क्या होंगे अच्छा आपका exam हुआ होगा क्योंकि भीया मैंने आपको जो content दिया वो ब्लुकुल 60 वाइठा है और साथी अच् हैंद जय भाराद थैंक्यू फ्रेंड्स